नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में भारत के भूगोल के प्रश्नों के संग्रह के साथ मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो में हम भारत की जलवायु पर आधारित प्रश्न देखेंगे। भारत की जलवायु बहुत ही कंफ्यूजन क्रिएट करता है, क्योंकि भारत की जलवायु को समझने के लिए हमें विश्व की जलवायु की एक प्राथमिक जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए उसी प्राथमिक जानकारी के पहले शुरुआत कर लेते हैं और फिर उसके बाद प्रश्नों का सही उत्तर भी चुनेंगे। तो अगर हम उस प्राथमिक जानकारी की शुरुआत करें तो सबसे पहले तो हम एक पृथ्वीनुमा गोला आकार बनाते हैं और फिर उसके बाद देखते हैं कि पृथ्वी पर कुछ समांतर फैली हुई रेखाएं हैं जिसे हम अक्षांश कहते हैं या लैटिट्यूड्स कहते हैं। वह अक्षांश जो इस पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करता है उसे हम इक्वेटर कहते हैं, जो कि स्थिर हो जाता है जीरो डिग्री पर। इसे ही विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। अगर हम उत्तर की ओर जाएं और 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ पर कहें तो इस रेखा को हम नाम देते हैं कर्क रेखा। ठीक इसी स्थिति पर अगर दक्षिण पर हम जाएं तो जो रेखा हमें मिलती है 23 एंड हाफ डिग्री साउथ पर, उसे हम कहते हैं मकर रेखा। अगर हम उत्तर पर जाएं और 66 एंड हाफ डिग्री पर हमें जो रेखा मिलती है उसे हम कहते हैं आर्टिक सर्कल। और दक्षिण पर इसी स्थिति पर जो रेखा हमें देखने को मिलती है उसे हम कहते हैं अंटार्कटिक सर्कल। अंतिम छोरों पर अर्थात 90 डिग्री दक्षिण पर हमें मिलेगा साउथ पोल, दक्षिणी ध्रुव, और 90 डिग्री नॉर्थ पर हमें मिलेगा नॉर्थ पोल या उत्तरी ध्रुव। ये है अक्षांशीय रेखाएं। अब इन अक्षांशीय रेखाओं के आधार पर हम आगे की जानकारी इकट्ठा करते हैं। कर्क रेखा और मकर रेखा के बारे में सबसे विशेष बात यह है कि जब साल भर में सूर्य उत्तर की ओर और दक्षिण की ओर गतिमान होता है तो यह रेखाएं वह उत्तरम और दक्षिणतम अंतिम रेखाएं बनती हैं, जहां पर सूर्य की रेखाएं परपेंडिकुलर होती हैं या फिर लंबवत होती हैं। जब हम देखते हैं कि सूर्य उत्तरी गतिमान हो रहा है, उत्तर की दिशा की ओर बढ़ रहा है, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पर जहां पर उसकी परपेंडिकुलर रेस गिरेंगी उस रेस को हम कर्क रेखा कह रहे हैं। इसके ऊपर के अक्षांशों पर सूर्य की रेखाएं लंबवत साल भर में कभी नहीं पड़ती। ठीक उसी प्रकार मकर रेखा के दक्षिण पर सूर्य की रेखाएं लंबवत साल भर में कभी नहीं पड़ेंगी। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो इन क्षेत्रों पर अर्थात विषुवत रेखा से कर्क रेखा और विषुवत रेखा से मकर रेखा तक के ये जो आपको डिस्टेंस दिख रहा है, यहाँ पर सन रेस बढ़िया अच्छे से मिलेंगे। और ऊपर या कर्क रेखा के उत्तर में और मकर रेखा के दक्षिण में सूर्य की रेखाएं धीरे-धीरे कम होने लगती हैं।
सूर्य के किरणों के आधार पर ही किसी भी क्षेत्र के तापमान में भी वितरण देखने को मिलता है। जैसे कि अगर आप विषुवत रेखा के समीप वाले भाग को देखें, अर्थात विषुवत से कर्क और विषुवत से मकर रेखा तक, तो इन क्षेत्रों पर तापमान की मात्रा अधिक होगी और इसी तापमान की मात्रा अधिक हो जाने के कारण और प्लस गुरुत्वाकर्षण के कारण इन क्षेत्रों पर वायु दाब की पेटियों का भी निर्माण होता है, प्रेशर बेल्ट बनते हैं। जिस क्षेत्र पर तापमान बहुत ज़्यादा हो जाता है वहाँ की हवाएँ हल्की हो जाती हैं और वह ऊपर उठने लगती हैं। जब ऊपर उठने लगती हैं तो धरती पर उनके द्वारा लगाया गया बल कम हो जाता है, क्योंकि जो पवनों का या जो हवाओं की दिशा है वो ऊपर की ओर है, धरती की ओर नहीं। जिन क्षेत्रों पर तापमान कम होता है सामान्य रूप से वहाँ पर हवाएँ नीचे आती हैं, क्योंकि हवाएँ भारी होती हैं, कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, और जब वो अब नीचे आएंगी तो ज़मीन पर फोर्स लगाएंगी तो उन क्षेत्रों पर उस वायु के द्वारा दाब लगता हुआ दिखेगा। तो जहाँ पर सामान्य रूप से आप कह सकते हैं कि जहाँ पर तापमान अधिक होगा वहाँ पर निम्न वायु दाब का पेटी बनेगी और जहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा वहाँ पर उच्च वायु दाब की पेटी का निर्माण होता है। तो जिस प्रकार से आपने समझ लिया कि वायु दाब की पेटियों का निर्माण होता है, तो इन वायु दाब की पेटियों को समझने के लिए हमने नामकरण किया है। जैसे कि इस क्षेत्र को हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र या ट्रॉपिकल रीजन। जब हम थोड़े ऊपर जाएं तो इन क्षेत्रों को हम कह देते हैं सब ट्रॉपिकल रीजन, या फिर आप कह सकते हैं उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र। ऊपर जाने पर हमें यहां पर उपध्रुवीय या फिर सब पोलर रीजन दिखेगा और ध्रुवीय पर आप पोलर रीजन कह सकते हैं, उपध्रुवीय क्षेत्र। तो इन क्षेत्रों पर किस प्रकार की वायुदाब बनी होती है तो जरा हम समझते हैं। जब हम इस इक्वेटर वाले क्षेत्र पर देखें तो यहाँ पर निम्न वायु दाब की पेटी बनी होती है। ये जो पूरी बेल्ट होती है लो प्रेशर बेल्ट होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि जैसा कि हमने देखा कि सूर्य जब उत्तर की ओर जाएगा तो कर्क रेखा तक आएगा और जब दक्षिण में जाएगा तो मकर रेखा तक जाएगा। लेकिन इस दोनों ही दिशाओं की ओर गतिमान होते हुए साल भर में विषुवत रेखा से सूर्य दो बार ऐसी स्थिति बनाता है जहां पर लंबवत होता है, एक सितंबर के माह पर और एक मार्च के माह पर। मतलब कि लगातार एक अच्छी मात्रा की सूर्य की किरणें इस विषुवत रेखा पर प्रतिपादित होते रहती हैं। तो इस कारण से अधिक तापमान हो जाने के कारण तुलनात्मक रूप से कर्क रेखा और मकर रेखा तक यहाँ पर लो प्रेशर क्षेत्र भी बना रहता है।
फिर उसके बाद अगर आप ट्रॉपिकल रीजन की बात करें, सब ट्रॉपिकल रीजन की बात करें, तो यहाँ पर उच्च वायु दाब की पेटी बनेगी। तुलनात्मक रूप से ट्रॉपिकल क्षेत्र से कम वहाँ पर तापमान पाया जाएगा, इसलिए यहाँ पर उच्च वायु दाब की पेटी बनेगी। जब हम पोलर रीजन पर जाएं तो यहाँ पर लो प्रेशर बनेगा। अब आपके मन में सवाल ये आता है कि अगर यहाँ पर उच्च वायु दाब तापमान के वितरण के कारण हुआ है, क्योंकि तापमान यहाँ पर कम हुआ है, तो जब यहाँ पर तापमान और कम हो जाएगा तो यहाँ पर निम्न वायु दाब का निर्माण कैसे होता है? यहाँ पर निम्न वायु दाब का निर्माण होता है इसकी तुलना पर, पोलर क्षेत्र की तुलना पर। जब भी हम यहाँ पर नाम आप देख रहे होंगे तो सब पोलर रीजन, क्योंकि ये पोल से कंपेरेटिवली है, मतलब कंपेरेटिवली टू पोलर रीजन यहाँ पर निम्न वायु दाब की पेटी बनेगी तापमान कम होने के कारण। ध्यान रखिएगा, मैंने एक और कारण यहाँ पर दर्शाया है वायु दाब की पेटियों के निर्माण के पीछे, वह है गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के द्वारा जो लगाया जाता है वायु पर। तो इस प्रकार से हम वायु दाब के यहाँ पर वितरण को भी देख लेते हैं। Low pressure, high pressure, low pressure और यहाँ पर भी बन जाता है उच्च वायु दाब या हाई प्रेशर। वायु दाब की पेटियों के निर्माण के बाद अब पवनों की दिशा भी निर्धारित होगी। सामान्य रूप से जब प-, आप प्रेशर डिफरेंस देखेंगे तो इस प्रेशर डिफरेंस को बैलेंस करने के लिए उच्च वायु दाब से पवनें जो होंगी निम्न वायु दाब की ओर प्रभावित होंगी, अर्थात इस सब ट्रॉपिकल क्षेत्र से पवनें इस दिशा पर बहेंगी, इस सब ट्रॉपिकल क्षेत्र से ऊपर की ओर बहेंगी और इस पोलर क्षेत्र से सब पोलर के क्षेत्र में इस तरफ बहेंगी। तो जब पवनों की दिशा का निर्धारण हो गया तब इसमें एक और ज्योग्राफिकल पैरामीटर काम करता है जिसे हम कोरियोलिस बल कहते हैं। यह कोरियोलिस बल क्या होती है? यह एक काल्पनिक बल है जो उत्तरी गोलार्ध में बहने वाली हर चीज़ों को अपने दाएं साइड में मोड़ देती है। दाएं साइड में अगर मोड़ देती है तो ये पवनें कुछ इस प्रकार से बहते हुए दिखेंगी। और दक्षिणी गोलार्ध की अगर बात करें तो दक्षिणी गोलार्ध में उड़ने वाली पवनों को यह लेफ्ट साइड में टर्न कर देती है, तो यहाँ पर ये कुछ इस प्रकार से बहते हुए दिखेगी। तो अगर आप इन पवनों को देखें तो पवनों का भी नामकरण कर दिया गया है, जैसे कि इन दोनों पवनों को कह दिया गया है व्यापारिक पवनें, ट्रेड विंड्स। और जो ये पवन है जो उत्तरी गोलार्ध पर फ्लो कर रहा है हाई प्रेशर से लो प्रेशर, ऐसे पवनों को नाम दे दिया गया है उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें। उत्तर पूर्वी क्यों? नाम डिसाइड होता है जिस डायरेक्शन से विंड फ्लो होते हुए आए। यह विंड अगर आप देखें तो उत्तर पूर्व दिशा से प्रभावित होते हुए दिख रही है, इसलिए इसको हमने उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवन कहा है। इस पवन की अगर हम बात करें तो दक्षिण पूर्वी क्षेत्र से बहती हुई आ रही है, इसलिए इसका नाम हमने कह दिया है दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें।
तो इस प्रकार से इन दोनों पवनों का हमने नामकरण कर दिया। अब अगर आप इनकी बात करें जो सब ट्रॉपिकल से सब पोलर की ओर प्रभावित हो रही हैं, तो इसे वेस्टर्लीज कहा जाता है क्योंकि यह वेस्ट साइड से फ्लो होते हुए जा रही है। अब वेस्टर्लीज को आप हिंदी में कह देंगे पछुआ पवनें। इन पवनों को नाम कह दिया जाता है ईस्टर्लीज या फिर इसे हिंदी में कह दिया जाता है पूर्वाही। तो इस प्रकार से हमने पवनों का नामकरण भी कर दिया है। तो एक बार फास्ट ट्रैक तरीके से हमने रिवाइज किया है। ध्यान रखिएगा ये रिवीजन वीडियो है, इसलिए जो गति है क्लास की वो थोड़ी फास्ट है, ताकि तुरंत आप चीज़ों को बहुत जल्दी से जो क्रक्स पॉइंट है उसे आपके दिमाग तक पहुंचा दिया जाए। तो चलिए हमने क्या देखा, पृथ्वी है, पृथ्वी पर हमने काल्पनिक समांतर रेखाएं देखी जिसे अक्षांश कहते हैं। उन अक्षांशों के हमने नामकरण देखे और फिर उसके बाद इन अक्षांशों पर सूर्य की स्थिति का भी जानकारी देखा। सूर्य की स्थिति के आधार पर तापमान का वितरण देखा पृथ्वी पर, और तापमान और गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो वायु दाब की पेटियों का निर्माण हुआ उन पेटियों को भी हमने यहाँ पर देख लिया। वायु दाब की पेटियों के आधार पर हमने पवनों की दिशा भी निर्धारित कर दी। इस तरीके से ये प्राथमिक जानकारी पर्याप्त है आगे के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो चलिए अब हम प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। प्रश्न कहता है, दिए गए प्रत्येक प्रश्न में अभिकथन या दावा एवं उससे संबंधित तर्क या कारण दिए गए हैं। आप अपने उत्तर के रूप में निम्नलिखित विकल्पों में से एक किसी एक को सही चुनें। दावा कहता है, भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है। तर्क या कारण कहता है, या इसके पीछे कारण है, भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीचों बीच अवस्थित है। तो चलिए इस प्रश्न पर जाने से पहले कुछ और यहाँ पर जानकारी दे दूं। देखिए, जिस प्रकार से हमने यहाँ पर वायु दाब की पेटियों का निर्माण कर दिया है, ऐसा साल भर में आवश्यक नहीं है कि ये पेटियां इसी स्थिति पर हों। ये स्थिति आपको मार्च और सितंबर के टाइम पर आपको देखने को मिलेगा, जब यह लो प्रेशर पेटी इक्वेटर के ऊपर है। जैसे जैसे सूर्य अपनी स्थिति बदलता है, ये वायु दाब की पेटियां भी बदलते जाती हैं, क्योंकि सूर्य की स्थितियों के साथ उस क्षेत्र का तापमान वितरण भी बदलता है और फिर उसके बाद उस तापमान के आधार पर जो वायु दाब की पेटियां बनी है वो भी अपने स्थान को परिवर्तित करते रहती हैं। जब हम मार्च के आसपास में देखें तो मार्च पर सूर्य की स्थिति भूमध्य रेखा के लंबवत होती है और सूर्य की किरण इसके ऊपर परपेंडिकुलरली फ्लो कर रही है। अब जैसे ही मार्च के बाद सूर्य नॉर्थवर्ड मूवमेंट पर होता है, उत्तरायण की स्थिति पर होता है, तब यह वायु दाब की पेटी भी ऊपर की ओर सूर्य के साथ साथ चलते रहती है। जब ये पेटी हम यहाँ पर देखते हैं जो ऊपर की ओर चलते जा रही है निम्न वायु दाब की, तो यह जो पवन है जिसे हमने उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवन कहा था, यह भी पीछे की ओर खसकते जाती है और यह पवन जिसे हमने दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवन कहा था, यह भी आगे की ओर चलते रहती है। जब यह पवनें भूमध्य रेखा को पार कर देती हैं तब वह उत्तरी गोलार्ध में प्रवेश करती हैं। और उत्तरी गोलार्ध में जैसा मैंने आपको कहा था कि कोरियोलिस बल के कारण पवनें दाहिने ओर मुड़ेंगी, मतलब यह पवन अपनी दिशा कुछ इस प्रकार से परिवर्तित करेंगी। अब हम देखते हैं कि भारत की स्थिति पृथ्वी पर कहाँ पर है। तो हमको पता है कि यह पूर्वी गोलार्ध पर है, अगर हम लॉन्गिट्यूड के बेस पर देखें, जिसके मध्य से यह कर्क रेखा गुजरती है। अब इस तरीके से हमने यहाँ जानकारी ले ली। अब पहला कथन देखें तो कहता है कि भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है। मानसून क्या है? मानसून को कह दिया जाता है सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड, अर्थात पवनों की दिशा का ऋतुवत प्रत्यावर्तन होना। तो अगर आप देखें तो ये जो पवनें जिस प्रकार से कर्क रेखा के ऊपर जब सूर्य आई है, ये पृथ्वी, ये भारत की ओर प्रवेश कर रही हैं। जब सूर्य की स्थिति दक्षिणायन की ओर होगी, साउथवर्ड मूवमेंट होगी, तो ये पवनें फिर से अपनी जगह पर आएंगी और दक्षिण की ओर चली जाएंगी। तो आप देख रहे होंगे कि जैसे जैसे आप सूर्य की स्थिति बदल रही है मौसमों के आधार पर, वैसे वैसे ये पवनों की दिशा भी बदल रही है। इसलिए हम यहाँ पर कह सकते हैं कि मानसून का शाब्दिक अर्थ जैसे हमने जान लिया, अब ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र पर हो रहा है मुख्य रूप से, इसलिए उष्णकटिबंधीय मानसून इसे हम कहेंगे, क्योंकि ये जो पवनों की दिशा बदल रही है। अब यहाँ पर अगला स्टेटमेंट कहा गया है कि भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीचों बीच अवस्थित है। तो इस स्टेटमेंट को अगर हम देखें तो ट्रॉपिकल रीजन पर भारत की स्थिति है, इसलिए यहाँ पर ट्रॉपिकल मानसून है, ऐसा ये स्टेटमेंट कारण बतला रहा है, बल्कि ऐसा नहीं है। हम यहाँ पर देखते हैं कि भारत जो है ट्रॉपिकल रीजन पर नहीं, अर्थात कुछ उसका हिस्सा मिड लैटिट्यूड या सब ट्रॉपिकल क्षेत्र पर भी हमको फैला हुआ दिखता है। तो अब मन में ये प्रश्न आता है कि अगर ये कारण गलत हम कह रहे हैं तो फिर ऐसा क्या है जिसकी वजह से हमारा दावा फिर भी सही कहला सकता है? वह इसलिए क्योंकि हालांकि यहाँ पर कर्क रेखा या फिर भारत का मध्य और दक्षिण भाग उष्णकटिबंधीय क्षेत्र पर है, परंतु पूरा भारत ही उष्णकटिबंधीय जलवायु या फिर मानसून का अनुभव लेता है, क्योंकि भारत के उत्तर पर स्थित है हिमालय। जब यह पवनें भारत में प्रवेश करती हैं तब यह हिमालय के द्वारा रुक जाती हैं और भारत में ही पूरी तरीके से विस्तृत होती हैं। तो मतलब कि जो यहाँ पर हमारी उष्णकटिबंधीय मानसूनी पवनें आई हैं वो भारत में हिमालय के द्वारा फैल गई हैं। जब पवनें वापस आएंगी दक्षिणायन के समय, तब ये जो पवन भा-, हिमालय के द्वारा रुक जाएंगी, कौन सी? कोल्ड साइबेरियन विंड, अर्थात जो हमारा मिड लैटिट्यूड का जो क्लाइमेटिक इन्फ्लुएंस है वो इंडिया में एंटर नहीं कर पाएगा। तो आप इसमें ये कह सकते हैं कि दावा एक मतलब कि भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून की तरह है, पर उसका बेहतर कारण यह नहीं है कि भारत उष्णकटिबंधीय अक्षांशों के बीच अवस्थित है। इस कारण के अलावा दूसरी इसकी भौगोलिक कारण भी है और वह है हिमालय का वृहद तौर से स्थिति और विस्तार। इस जानकारी के आधार पर हमें अगर सही ऑप्शन का चयन करना हो तो ऑप्शन बी दिखता है कि ए सही है लेकिन आर गलत है।
चलिए इस जानकारी के बाद अब हम आते हैं हमारे दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न कहता है, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? दैनिक तापांतर के बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है, वार्षिक तापांतर नहीं। चार ऑप्शन है, पूर्वी तटीय प्रदेश, ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ मैदान के आंतरिक क्षेत्रों में, ऑप्शन सी अंडमान द्वीपों में और ऑप्शन डी राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। तो इसका मैं पहले आपको सही उत्तर बता दूं और फिर उसके बाद व्याख्या करूं कि वह सही ऑप्शन क्यों हुआ। इसका सही उत्तर होगा राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों पर। ऐसा क्यों? अगर हम मरुस्थलीय क्षेत्र देखें राजस्थान की तो हम देख सकते हैं कि अगर आप भारत का मानचित्र ध्यान में रख रहे होंगे तो अरावली के पश्चिम क्षेत्र पर यह हमें मरुस्थल दिखेगा जिसे हम थार कहते हैं। अब मरुस्थल अगर हमने कह दिया तो मरुस्थल के आधार पर मरुस्थल डेजर्ट का अर्थ यह होता है कि अगर किसी क्षेत्र पर साल भर में 20 से 25 सेंटीमीटर की वर्षा हो या उससे कम वर्षा हो तो वह मरुस्थल कहलाता है। तो इस क्षेत्र पर हम वर्षा की मात्रा कम देखेंगे। उसके पीछे कारण ये कि जब मानसूनी पवनें भारत में प्रवेश करती हैं तो अरावली पर्वत के पास जब पहुंचती हैं तो अरावली पर्वत से पैरेलल होकर वो उत्तर की ओर चली जाती हैं। इस तरीके से पैरेलल होकर फ्लो कर जाएंगी, किसी भी प्रकार की प्राकृतिक रुकावट नहीं देखेंगी वो पवनें और वहां पर रुक के वर्षा भी नहीं करेंगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर वर्षा कम होती है। अब जब शीत ऋतु का टाइम आता है तब पवनें जब भारत के भाग से या फिर भूभाग से जल के क्षेत्र की ओर जाएंगी तो उनके पास में वो आर्द्र नहीं होते जिसके आधार पर यहाँ वर्षा करवाए पाए। तो इस आधार पर यहाँ पर वर्षा की मात्रा कम हो जाने से मरुस्थल बनता है। मरुस्थल के बन जाने से या वर्षा की मात्रा कम हो जाने से वहाँ पर हमें घने वनस्पति भी नहीं दिखेंगे, वहाँ पर हमें कटीले वृक्षों की मात्रा दिखेगी, वह भी बहुत ही कम मात्रा। तो इस आधार पर अगर आप जानकारी देखें तो जब सूर्य की किरणें उस क्षेत्र पर पड़ेंगी तो सीधे वो सूर्य की किरणें जमीन पर गिरेंगी, अर्थात किसी भी प्रकार का वृक्ष या वनस्पति सूर्य की किरणों को ग्रहण करने के लिए वहां पर मौजूद नहीं है। जब यह जमीन पर गिरेंगी तो जमीन बहुत ही गर्म होगा कंडक्शन के माध्यम से, और फिर उसके बाद इसके संपर्क में आने वाली पवनें भी बहुत गर्म हो जाएंगी। तो दिन में वहां का तापमान बहुत ही गर्म हो जाएगा, लोग बहुत ही गर्मी महसूस करते हैं। वहीं इसके विपरीत अगर रात्रि काल की आप बात करें तो यह जो हीट यहाँ पर अभी आया हुआ है वही बाद में क्या होगा, रात में एमिट होगा। जब एमिट होगा तो जितनी यहाँ पर हीट आई थी वो सारी एमिशन होते रहेगी, अर्थात वहाँ पर फिर से वनस्पति नहीं है जो इन हीट्स को अब्जॉर्ब करके रखे। तो जब एमिशन होगा, जब ये हीट अपने छोड़ देंगे, तब उस क्षेत्र के संपर्क में आने वाली पवनों की तापमान भी बहुत कम हो जाएगी। तो आप ये कह सकते हैं कि मरुस्थलीय क्षेत्रों पर दिन में जहां बहुत ही गर्मी पड़ती है, वहीं पर रात में कड़ाके वाली ठंडी भी पड़ती है। तो इस आधार पर अगर दैनिक तापांतर सबसे अधिक अगर भारत में कहीं देखा जाएगा तो वह देखा जाएगा राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों पर। और इस तरीके से हमारा ऑप्शन डी सही होता है, जैसा मैंने आपको बताया।
दूसरे प्रश्न के बाद अब हम आते हैं तीसरे प्रश्न पर। तीसरा प्रश्न कहता है, भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, जिसका कारण है मौसमी विस्थापन अर्थात सीजनल चेंज। कारण के आधार पर यहाँ पर चार ऑप्शन पर चार कारण दिए गए हैं और हमें सबसे सही कारण चुनते हुए सबसे सही ऑप्शन तक पहुंचना है। ऑप्शन ए कहता है स्थल तथा समुद्र का विभेदी तापन, differential heating of land and sea. Option B कहता है मध्य एशिया की ठंडी हवा। ऑप्शन सी कहता है तापमान की अति एक समानता और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जरा हम इस क्वेश्चन की डिटेलिंग पर जाने से पहले मानसून के ऑनसेट पर बात कर लें कि कैसे मानसून आता है। हमने अभी तक देखा कि यह पृथ्वी की स्थिति है, कर्क रेखा मध्य से होकर गुजरती है भारत में, और हमने देखा कि इक्वेटर के पास लो प्रेशर होगा मार्च पर, क्योंकि सूर्य लंबवत है अभी विषुवत रेखा पर। अब होगा क्या कि सूर्य उत्तरायण की ओर बढ़ेगा नॉर्थवर्ड मूवमेंट पर, और जून के आसपास पर कर्क रेखा के ऊपर लंबवत होगा। जब यह सूर्य यहाँ पर पहुंचा तो हमने देखा था कि यह पवनें, दक्षिण पूर्वी पवनें भारत की ओर प्रवेश करेंगी और इस डायरेक्शन से प्रवेश करेंगे क्योंकि कोरियोलिस फोर्स यहाँ पर काम कर रहा है। अब हमें यहाँ पर क्या दिख रहा है, जब हम देख रहे हैं कि सूर्य की स्थिति लंबवत है तो यहाँ पर लो प्रेशर वाला बेल्ट पहुंच चुका है। जो लो प्रेशर बेल्ट मार्च पर यहाँ पर था वो अब पहुंच चुका है भारत के ऊपर। यहाँ पर लो प्रेशर बेल्ट है और क्योंकि तापमान यहाँ ज़्यादा है क्योंकि सूर्य यहाँ पर परपेंडिकुलर है। लेकिन अगर हम दक्षिण क्षेत्रों पर बात करें जहाँ पर सागर वाला भाग है, मेडागास्कर वाला भाग है, हिंद महासागर है, वहाँ पर तापमान कम हो जाने के कारण हाई प्रेशर यहाँ पर बना हुआ है। लेकिन अगर हम दक्षिण की ओर देखें तो यहाँ पर तापमान कम हो जाने के कारण उच्च वायुदाब का निर्माण हुआ है। अब हम क्या देखते हैं कि उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर पवन प्रभावित होगी और यह भाग क्योंकि हम देख रहे हैं कि सागरी क्षेत्र होगा लगभग यहाँ पर, और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो सागर वाला भाग है तापमान यहाँ पर कम हो चुका है और भूभाग वाला तापमान यहाँ पर ज़्यादा है जिससे लो प्रेशर है। तो आप कह सकते हैं कि मानसून अब भारत में प्रवेश कर दिया क्योंकि differential heating of land and sea के कारण यहाँ पर प्रेशर डिफरेंस बन रहा है, वायु दाब का यहाँ पर विसंगति बन रही है। अब शीत ऋतु पर क्या होगा, जब सूर्य की रेखा वापस आएगी मकर रेखा के ऊपर लंबवत होने, तब यहाँ पर हाई प्रेशर बना हुआ नहीं दिखेगा, तब यहाँ पर हमें लो प्रेशर बना हुआ दिखेगा और भारत वाले भाग पर हमें हाई प्रेशर बना हुआ दिखेगा क्योंकि यहाँ पर अब तापमान हमें कम दिख रहा है। ये दिसंबर के आसपास की बात है। तब पवनें क्या करेंगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर प्रवेश करेंगी। तो ये जो आप देख रहे हैं कि सीजनल चेंज, जो ये ऋतुवत प्रत्यावर्तन हो रहा है पवनों को दिशा का, यह भूभाग और यह जो समुद्र है उसके विभेदी तापन के कारण हो रहा है। इस सिद्धांत को मानसून के तापीय सिद्धांत के आधार पर देखा जाता है और इस जानकारी के आधार पर अगर हम देखें तो सबसे उपयुक्त हमें ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन ए दिखता है सही उत्तर के रूप में, स्थल तथा समुद्र का विभेदी तापन।
चलिए अब हम आते हैं चौथे प्रश्न पर। अब हम शुरुआत करते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, दक्षिणी भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। कथन दो कहता है, उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा अर्थात एवरेज रेनफॉल पैटर्न की बात कर रहा है, यहाँ पर क्वांटिटी की बात कर रहा है, पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है, पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। इन दोनों कथनों में से फिर ऑप्शन दिया गया है कौन से कथन सही है। तो चलिए इसे समझने से पहले हम मानसून का डिस्ट्रीब्यूशन, डेवलपमेंट, विकास क्रम देख लेते हैं। हमने अभी तक यह देखा कि जब सूर्य उत्तरायण पर है, उत्तरी गोलार्ध पर है, कर्क रेखा के ऊपर आ चुका है जून के आसपास में, तब भारत के उत्तरी भाग में हमें लो प्रेशर बना हुआ दिखा है, जिस कारण से दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें इक्वेटर को क्रॉस करते हुए आई और इक्वेटर को क्रॉस करने के बाद कोरियोलिस बल से भारत में प्रवेश कर दी। अब चूंकि यह पवनों को अगर आप भारत में बैठकर देखेंगे तो दक्षिण पश्चिम दिशा से आते हुए दिखती है, इसलिए आप इसे कह देंगे दक्षिण पश्चिमी मानसून। अब जब यह पवनें भारत की ओर आती हैं तो दो शाखाओं में विभाजित होती हैं। एक शाखा बनती है अरब सागर की और एक शाखा बनती है बंगाल की खाड़ी की या बे ऑफ बंगाल की। अब अरब शाखा की अगर हम बात करें तो दक्षिण क्षेत्र पर प्रवेश कर जाता है यह जून महीने के आसपास। अब जैसे ही जब यह दक्षिण शाखा दक्षिण भारत पर प्रवेश करने का प्रयास करता है, तब एक बहुत ही निरंतर फैली हुई भू आकृति, जिसे आप वेस्टर्न घाट कहते हैं, इन पवनों को रोक देता है और पश्चिमी घाट के पूर्वी क्षेत्र पर वर्षा कम होती है, या फिर आप कह सकते हैं कि यह वृष्टि छाया प्रदेश बनता है पश्चिमी घाट का। यह शाखा जब मध्य भारत की ओर प्रवेश करने लगती हैं तब जून से आगे बढ़ चुका होता है मामला, लगभग जुलाई के आसपास आ जाते हैं और यहाँ पर फिर हमें अरावली, विंध्यन और सतपुड़ा जैसे पर्वत श्रृंखलाएं मिलती हैं। इन गैप्स को प्रवेश करके, इन गैप्स के माध्यम से यह उत्तर भारत में प्रवेश करती हैं और लगभग इसे यह काम जुलाई तक आप देख सकते हैं। अब इस आधार पर अगर आप देखें तो अरब सागर की तो आपने विकास क्रम देख लिए, बंगाल की खाड़ी की अगर हम बात करें तो बंगाल की खाड़ी की शाखा भी दक्षिण में प्रवेश तुरंत कर जाती है, क्योंकि ईस्टर्न घाट हमें पश्चिमी घाट जैसा निरंतर नहीं दिखता, इनके बीच में गैप्स दिखते हैं और यह तुरंत ही क्या करती हैं, भारत के भूभाग में या दक्षिण भारत में प्रवेश कर जाती हैं। यह हो गया जब मानसून आया या फिर ऑनसेट ऑफ मानसून पर क्या डेवलपमेंट हुए। जब मानसून वापस जाता है, अर्थात जब सूर्य अपनी स्थिति दक्षिण की ओर बनाने लगता है, तब हम यह देखते हैं कि भारत वाले क्षेत्र पर हमें उच्च वायुदाब बनता हुआ दिखेगा, अर्थात सितंबर के बाद अब यहाँ उच्च वायुदाब बनने लगेगा और भारत के दक्षिण वाले क्षेत्र पर यहाँ पर निम्न वायुदाब बनता हुआ दिखेगा। और वह उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें जो भारत के उत्तर में प्रवाह कर रही थी, अब यह भारत में प्रवेश करेंगी। जब यह भारत में प्रवेश करेंगी तब अपने मार्ग पर यह बंगाल की खाड़ी से आर्द्र ग्रहण करके तमिलनाडु में वर्षा करवा देंगे, जिसे आप कहते हैं रिट्रीटिंग मानसून या लौटता हुआ मानसून। तो इस आधार पर अगर हम देखें तो यह कहानी कब होती है, तो लगभग ये सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक में आप इसे देख सकते हैं रिट्रीटिंग मानसून के प्रभाव को। अर्थात दक्षिण भारत में जून से आप मानसून के प्रभाव को देख सकते हैं और नवंबर तक आप इस प्रभाव को देखते जाएंगे। लेकिन अगर आप उत्तर भारत की बात करें तो जुलाई में यह मानसून के प्रभाव की शुरुआत होती है और लगभग सितंबर के आसपास यह प्रभाव समाप्त हो जाता है, क्योंकि यह रिट्रीटिंग मानसून का प्रभाव उत्तर नहीं दक्षिण भारत पर हमें देखने को मिलता है। तो इस आधार पर अगर हम पहले कथन की पुष्टि करें तो पहला कथन कहता है कि दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। हम देख रहे हैं यहाँ पर जुलाई से सितंबर तक की अवधि है और यहाँ पर जून से लेकर नवंबर तक की अवधि है, अर्थात दक्षिण भारत पर इस मानसून की अवधि हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। अब हम आते हैं दूसरे कथन की पुष्टि करने। उत्तरी भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। हमने क्या देखा? हमने यह देखा कि जब यह पवनें जो अरब सागर की शाखा थी भारत में जब प्रवेश करती हैं तो उत्तर भारत में पहुंचते हुए बहुत बड़ी आर्द्र की मात्रा को ये वर्षा के रूप में छोड़ चुकी होती हैं, और जब ये उत्तर भारत की ओर आती हैं तो इनमें आर्द्रता कम होती है और जिसके कारण से आप यहाँ पर वर्षा उत्तर भारत में कम देखने को मिलेंगे। ठीक वही जब आप बंगाल की खाड़ी की शाखा देखें तो यह भी हमारे पूर्वी तटों पर वर्षा की मात्रा ज़्यादा दिखेगी और जैसे ही हम अंदर की ओर घुसते जाएंगे हमें वर्षा की मात्रा कम देखने को मिलेगी, क्योंकि उन पवनों के पास में आर्द्र जो थे वो कम हो गए थे, क्योंकि वर्षा के सारे गिर चुके हैं। तो इस आधार पर आप कह सकते हैं कि जब हम ईस्ट से वेस्ट की ओर जाएं तो ईस्टर्न वाले साइड पर हमें वर्षा की मात्रा ज़्यादा दिखेगी और वेस्टर्न साइड में हमें वर्षा की मात्रा कम देखने को मिलेगी, क्योंकि उन पवनों के पास आर्द्र बहुत कम थे जो उत्तर भारत के पश्चिम क्षेत्र पर पहुंचे थे। तो इस आधार पर हमारा दूसरा कथन भी सही प्रतीत होता है और इन दोनों कथनों को सही देखते हुए हम ऑप्शन सी को सही ऑप्शन चूज करते हैं, एक और दो दोनों सही। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न भी इसी कंसेप्ट के आधार पर आप सॉल्व कर पाएंगे। निम्नांकित क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र मानसून की अरब सागर शाखा से अधिक प्रभावित नहीं होता? पश्चिमी घाट, दक्कन पठार, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बेसिन।
आप इस आधार पर देख रहे होंगे कि छत्तीसगढ़ की स्थिति कुछ आपको यहाँ पर मिल रही होगी और छत्तीसगढ़ ज़्यादा समीप हो जाता है बंगाल की खाड़ी वाली शाखा से। साथ ही इन पूर्वी घाट्स के बीच में हमने जो गैप्स देखा, उन गैप्स के सहारे ये शाखा अंदर प्रवेश कर जाती हैं और छत्तीसगढ़ की लगभग वर्षा की 90% भाग हमें बंगाल की खाड़ी शाखा से देखने को मिलेगी। लेकिन वही अगर आप अरब सागर शाखा को देखें तो दक्षिण से तो ये प्रवेश करने में सक्षम नहीं हो पाती, क्योंकि यहाँ पर पश्चिमी घाट की ऊंचाई ज़्यादा होती है और वृष्टि छाया क्षेत्र प्रदेश होता है। यह शाखा प्रवेश करती है मध्य भारत से, अर्थात यह दक्कन के पठार, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश तक वर्षा तो करवाती है, लेकिन छत्तीसगढ़ पहुंचते तक या तो बहुत सारी पवनें तो पहुंचती नहीं, और जो पहुंचती हैं उनमें आर्द्रता की मात्रा भी बहुत कम हो जाती है, जो अरब सागर शाखा से संबंधित होती है। इस आधार पर हम यह भी देखते हैं कि मात्र 5 से 10% जो वर्षा होती है छत्तीसगढ़ में वह अरब सागर से प्रभावित होती है, और तुलनात्मक रूप से दिए गए सारे ऑप्शन पर हमें इसका सही उत्तर छत्तीसगढ़ बेसिन दिखता है और ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर बनता है। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, उत्तरी पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है कौन? उत्तरी पूर्वी मानसून, रिट्रीटिंग मानसून या फिर लौटता हुआ मानसून के नाम से भी आप जानते हैं। यहाँ पर चार ऑप्शन में चार राज्य के नाम दर्शाए गए हैं, असम, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और ओडिशा। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने जब चर्चा की कि जब सूर्य दक्षिणायन पर होगा, दक्षिण की ओर जाएगा, तब यह जो उत्तरी पूर्वी व्यापारिक पवनें हैं वो भूभाग से सागर की ओर प्रभावित होंगी, दक्षिण की ओर जाएंगी और इसी सफ़र के दौरान वो भारत के भूभाग से बहते हुए निकलेंगी। तो जब सूर्य दक्षिणायन की ओर होगा सितंबर के बाद, तब यह पवनें जब इस तरीके से अंदर आने का प्रवेश करेंगे तो हिमालय पर्वत इन्हें रोक देगा, परंतु यह पवनें इस क्षेत्र से दक्षिण की ओर लौटेंगी। तो अगर आप इस आधार पर देखें तो आसाम राज्य तो नहीं हो पाएगा यहाँ पर, क्योंकि आसाम पर जब ये पहुँच ही नहीं पाएगा, और अगर पहुँचेगा भी तो इन पवनों के पास आर्द्र नहीं है, क्योंकि यह जल क्षेत्र से नहीं आ रही हैं, भूभाग क्षेत्र से आ रही हैं, तो असम तो नहीं होगा। जब हम पश्चिम बंगाल की बात करें तो पश्चिम बंगाल पे भी यह उत्तर पूर्वी पवनों का बहुत ज़्यादा आपको प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। आप अगर उड़ीसा की बात करें तो कुछ यहाँ पर वर्षा होगी तो ज़रूर, लेकिन ज़्यादा बृहद तौर पर विकसित यह दिखेगा तमिलनाडु क्षेत्र पर, क्योंकि अब यह बंगाल की खाड़ी से काफ़ी लंबे समय तक संपर्क में था और काफ़ी अच्छी मात्रा पर इसने आर्द्र ग्रहण कर लिया, और जब वो इस दिशा में आएगा तो कोरियोलिस बल के कारण अपने दाहिने मुड़ते हुए यह तमिलनाडु पर वर्षा करते हुए चला जाएगा। इसी प्रकार से तमिलनाडु में कुल वर्षा का लगभग 50 से 60% वर्षा उत्तर पूर्वी मानसून, नॉर्थ ईस्टर्न मानसून से आप देखेंगे। तो सही ऑप्शन यहाँ पर होगा ऑप्शन सी तमिलनाडु।
चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत सारे कंसेप्ट को जोड़ेगा ये जलवायु के। प्रश्न कहता है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वन पर जलवायु परिस्थितियां दिखी हुई हैं और उसके पीछे कारण दिया गया है। पूछा गया है कि जो भी ये जलवायु परिस्थितियां हैं उनमें से सही कारण को चूज करते हुए सही ऑप्शन तक आप पहुंचे। तो सबसे पहला अगर हम कथन देखें सूची एक पर, कोलकाता की अपेक्षा चेन्नई अधिक गर्म होना। पश्चिम बंगाल राज्य की स्थिति कुछ आप यहाँ पर देख रहे होंगे और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा तमिलनाडु राज्य पर, अर्थात कलकत्ता और चेन्नई का आप स्थिति यहाँ पर देख रहे होंगे। अब अगर आप ये देखें कि चेन्नई वाला क्षेत्र अधिक गर्म क्यों हो सकता है कोलकाता से, तो उसके पीछे मुख्य कारक है, और भी कारक हो सकते हैं, लेकिन मुख्य कारक इन दोनों के मध्य तापमान में अंतर करने का वह है विषुवत रेखा से दूरी। इक्वेटर से ज़्यादा समीप हमें चेन्नई मिलता है और तुलनात्मक रूप से दूर मिलता है कोलकाता। और विषुवत रेखा के जितने समीप अक्षांशीय स्थिति किसी स्थान का होगा वहां पर सूर्य का तापमान या सूर्य की किरणें साल भर आपको अच्छी मात्रा में गिरती हुई दिखेगी। तो जितने समीप विषुवत रेखा के आप स्थान देखेंगे उतनी ज़्यादा वहां पर वार्षिक तापमान देखने को मिलेगा। तो इस आधार पर इस ए का आप सही आंसर चुनेंगे, अक्षांश जो पांचवें पॉइंट पर दिया गया है। ध्यान रखिएगा समुद्र से दूरी नहीं हो सकती क्योंकि कोलकाता और चेन्नई समुद्र से लगभग बराबर दूरी पर हैं, लेकिन फिर भी तापमान में अंतर जो है वह विषुवत रेखा मुख्य कारक के रूप पर यहाँ काम कर रहा है। अब हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट के, हिमालय में हिमपात। हिमालय में हिमपात के पीछे कारण क्या हो सकता है? तो हम ये मानते हैं कि हिमालय में यह जो हिमपात होता है उसके पीछे कारण तापमान है, या फिर आप कह सकते हैं ऊंचाई। आप पॉइंट टू तुंगता अर्थात एल्टीट्यूड ऊंचाई पर हम बात करते हैं। हमें यह पता है कि जब ऊंचाई पर आप चढ़ेंगे, हाइट चढ़ेंगे, तो हाइट के साथ में तापमान का ऐसा संबंध बनता है कि अगर हाइट में आप ऊपर चढ़ते जाएंगे तो तापमान गिरता हुआ दिखेगा। इसकी जो दर होती है इस दर को लैप्स रेट कहा जाता है और यह दर लगभग साढ़े छः डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर आप देखेंगे सामान्य रूप से। अब लैप्स रेट के बारे में जानकारी हमें प्राप्त हो चुकी है। अब हम बात करते हैं कि ये प्रेसिपिटेशन कैसे होता है, वर्षण कैसे होता है। तब हम पहुंचेंगे हिमपात तक। हम यह जानते हैं कि जब पवनें गर्म होती हैं, जब पवनें गर्म होती हैं तो इनके पास जो आर्द्र ग्रहण करने की क्षमता होती है वह अधिक होती है। लेकिन जब पवनें ठंडी हो जाती हैं तब इनके पास जो आर्द्र ग्रहण करने की क्षमता होती है वह कम हो जाती है और एक ऐसे पॉइंट पर तापमान पहुंचता है जहां पर वो जो आर्द्र ग्रहण किया हुआ है वो पवन उसे अपने साथ नहीं रख पाता और उसे छोड़ देता है, जिसे हम प्रेसिपिटेशन या वर्षण कहते हैं। तो वह तापमान, वह तापमान जहां पर यह सैचुरेशन दिखे, जहां पर अब मॉइस्चर नीचे गिरेगा, उस तापमान को आप सैचुरेशन पॉइंट कहते हैं।
अब जल के रूप में वर्षा कब होती है? जब यह सैचुरेशन पॉइंट वाला तापमान ज्यादा हो जाएगा फ्रीजिंग पॉइंट वाले तापमान से। फ्रीजिंग पॉइंट जब जल, वह तापमान जब जल बर्फ के रूप में परिवर्तित होता है, तो जब सैचुरेशन पॉइंट अधिक रहेगा फ्रीजिंग पॉइंट से, तब हमें जल के रूप में वर्षा होता हुआ दिखेगा। और जब यह सैचुरेशन पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट से कम हो जाएगा तब हम वहां पर हिमपात या स्नोफॉल देखेंगे, और यह स्थिति बनते हुए दिखती है हमको हिमालय पर। तो अगर आप यह देखें कि हिमालय में हिमपात, तो उसके लिए सही कारण है कारण दो, तुंगता। अब हम देखते हैं सी, पश्चिम बंगाल से पंजाब की ओर आते आते वर्षा कम हो जाती है। इसके बारे में चर्चा हमने कर लिया कि कैसे हम पंजाब वाले क्षेत्र या उत्तर भारत के पश्चिमी भाग में कम वर्षा की मात्रा देखते हैं और पूर्वी भाग में अधिक देखते हैं। इसके बारे में चर्चा हमने पिछले क्वेश्चन पर किया है। ऑप्शन डी कहता है सतलज गंगा मैदान में शीतकाल में कुछ वर्षा होती है, तो यह क्यों होती है? इसके पीछे कारण है पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ क्या होता है? तो इसके पश्चिमी विक्षोभ पर जाने से पहले जेट स्ट्रीम क्या होता है वह जान ले। तो जेट स्ट्रीम ऊपरी वायुमंडल में तीव्र गति से प्रभावित होने वाली एयर बैंड है। यह पश्चिम से पूर्व की दिशा में बहती है और यह भी वायु दाब के अंतर के कारण इसका निर्माण होता है। शीत ऋतु के आसपास यह जो बैंड है, एयर बैंड है, हिमालय के दक्षिण पर या फिर आप कह सकते हैं सतलज गंगा मैदान की ओर से प्रभावित होता है। जब यह गंगा के मैदान पर प्रवेश करता है, सतलज गंगा मैदान पर प्रवेश करता है, तो यह पश्चिम से आते हुए मेडिटेरेनियन सी से आर्द्र ग्रहण कर चुका होता है और इस भाग पर आकर यह वर्षा कराता है, जिसे हम वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कहते हैं, पश्चिमी विक्षोभ कहते हैं। तो अगर डी के लिए सही कारण की खोज किया जाए तो सही कारण तीन पॉइंट पर मिलता है, पश्चिमी दाब, और जो हमारा सी था उसके लिए हमने बात कर चुकी है पहले भी। तो इस आधार पर अगर हम सही ऑप्शन का चयन करें तो सही ऑप्शन कहता है सी ऑप्शन पर हमें दिख रहा है, जिसमें हमने जलवायु स्थितियों और उसके कारणों को यहाँ पर सही तालमेल खाते हुए देखा। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है कथन, भारत के उत्तरी मैदान में जाड़ों में कुछ वर्षा हो जाती है। कारण कहता है जाड़े में उत्तर पूर्वी मानसून सक्रिय होती है। देखिए दोनों ही कथन और कारण सही हैं, परंतु कारण कथन एक का सही व्याख्या नहीं कर रहा है। देखिए जब हम उत्तरी पूर्वी मानसून की सक्रियता पर बात करें, यह भी ठंडी के मौसम पर होता है, लेकिन इससे प्रभावित होते हैं हमारे तमिलनाडु या फिर दक्षिण पूर्वी राज्य। लेकिन जो उत्तर भारत में ठंडी में जाड़े में जो वर्षा होती है उसके पीछे कारण या उत्तर पूर्वी मानसून नहीं अपितु पश्चिमी विक्षोभ है, जिसके बारे में अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया। तो इस आधार पर हमारा सही ऑप्शन होता है, सही ऑप्शन होता है बी। ए तथा आर दोनों सही हैं, परंतु आर ए की व्याख्या नहीं है। तो चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र एक निम्न वायुदाब पेटी स्थित है।
तो इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं कि इसकी स्थिति कहाँ पर है। व्यापारिक एवं पछुआ हवाओं की पेटी के मध्य, पछुआ एवं ध्रुवीय हवाओं की पेटी के मध्य, ध्रुवी ध्रुवों के समीपवर्ती क्षेत्र में और अंतिम है भूमध्य रेखा पर। तो जरा हम इस पर चर्चा करें। हमने देखा था थोड़ी देर पहले कि जब हम पृथ्वी देखे थे तो हमने यहाँ पर देखा था इक्वेटर, फिर उसके बाद हमने देखा था ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा, हमने देखा था मकर रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और आर्टिक सर्कल। हमने यहाँ पर देखा था व्यापारिक पवनों को प्रवाह होते हुए, हमने यहाँ पर देखा था पछुआ पवनों को बहते हुए और यहाँ पर पुरवाही होते हुए। अब अंतः उष्णकटिबंधीय वायुदाब या अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, तो देखिए उष्णकटिबंधीय तो जाहिर सी बात है कि इन क्षेत्रों पर तो वो नहीं होगा क्योंकि ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र नहीं है। ये यहीं कहीं पर आपको देखने को मिलेगा, अर्थात या तो यहाँ इस पॉइंट पर मिलेगा, अर्थात कि आपके व्यापारिक और पछुआ पवनों के मध्य, या फिर आपको यहाँ पर व्यापारिक पवनों के मध्य। तो देखिए हम यहाँ पर अगर जाएं तो ये गलत ऑप्शन होगा क्योंकि यहाँ पर कन्वर्जन अभिसरण नहीं हो रहा है, यहाँ पर दोनों ही पवनें विपरीत दिशा में प्रभावित हो रही हैं। तो अभिसरण कहाँ हो रहा है? अभिसरण हो रहा है हमारा इक्वेटर के समीप। हम यहाँ पर देख रहे हैं जहाँ पर दोनों व्यापारिक पवनें आकर आपस में कन्वर्ज होती हैं, उन क्षेत्रों को ही हम कन्वर्जेंस जोन कहते हैं। अब ये अभिसरण क्षेत्र से आ रही हैं, ट्रॉपिकल रीजन से आ रही हैं, इसलिए इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहते हैं। ये वही निम्न वायुदाब पट्टी है जो सूर्य के दिशा के साथ कर्क रेखा और मकर रेखा तक प्रभावित होती है। चल चलिए इतने प्रश्नों के बाद अब हम कुछ प्रश्न वनस्पति आधारित भी देख लेते हैं। वनस्पति के प्रश्न पर पहुंचने से पहले कुछ उसकी प्राथमिक जानकारी भी देख लेते हैं। वनस्पति किसी भी एक क्षेत्र के वन्य जीव और वृक्षों के समूह और प्रजातियों को कहा जाता है और यह निर्धारित होती है उस क्षेत्र के तापमान और वर्षा की मात्रा से। जिस क्षेत्र पर तापमान और वर्षा की मात्रा दोनों ज़्यादा दिखेगी उन क्षेत्र पर जाहिर सी बात है कि ऐसे वृक्ष होंगे जो साल भर पत्ते नहीं छोड़ेंगे या फिर वह सदाबहार होंगे। जब हम देखें कि अगर रेनफॉल थोड़ा कम होता है, देखिए भारत में अगर आप देखें तो प्रमुख रूप से जैसे हमने देखा कि उष्णकटिबंधीय जलवायु है, तो यहाँ पर उष्णकटिबंधीय तापमान ही आपको देखने को मिलेगा बृहद तौर पर फैला हुआ। तो इस आधार पर आप ये कह सकते हैं कि तापमान लगभग लगभग हर जगह सेम होने वाला है, लगभग की बात मैंने कही है। तो अब अगर रेनफॉल थोड़ा कम होता है, मतलब कि साल भर वह वृक्ष सदाबहार नहीं रहेंगे, कुछ ऐसी अवधि, कुछ ऐसे महीने आएंगे जहां पर वह अपने पत्ते छोड़ेंगे, तो ऐसे वनस्पतियों को अर्ध सदाबहार वनस्पति कहा जाता है।
फिर उसके बाद जब हम देखें कि तापमान वही है लेकिन वर्षा की मात्रा और कम हो रही है, तब ऐसे समय पर हमें पर्णपाती वृक्ष दिखेंगे, डेसिडियस फॉरेस्ट, ऐसे वनस्पति जो साल भर में किसी एक निश्चित अवधि पर अपने पत्ते छोड़ देते हैं। तो लेकिन अगर वो अवधि बहुत ही कम है, अभी भी एक दो महीने के लिए छोड़े जा रहे हैं, तो वो आर्द्र पर्णपाती वनस्पति की श्रेणी में आएंगे। और अगर ये वर्षा की मात्रा और कम हो जाती है तब आप जो वनस्पति देखेंगे उसे शुष्क पर्णपाती कहा जाएगा, ड्राई डेसिडियस, अर्थात तीन से चार महीने तक वह अपने पत्ते छोड़ देंगे जब वर्षा की मात्रा या वर्षा का समय नहीं होगा। और जब यह वर्षा की मात्रा और कम होते चली जाएगी तब हमें कटीले वनस्पति देखने को मिलेंगे। तो इस आधार पर आप देख सकते हैं कि लगभग मुख्य रूप से इतनी वनस्पति भारत के भूभाग में विशेष तौर पर पाई जाती है। अगर आप इसे और स्पेसिफिक जाएं तो ऐसे क्षेत्र जहां पर 200 से 250 सेंटीमीटर की वार्षिक वर्षा की मात्रा आप देखेंगे, वहां पर सदाबहार आपको वनस्पति देखने को मिलेगा। ये कौन से क्षेत्र होंगे? तो ये मुख्य रूप से आपको पश्चिमी घाट के पश्चिम क्षेत्र पर और कुछ उत्तर पूर्वी पहाड़ियों पर आपको देखने को मिलेंगे या उत्तर पूर्वी राज्यों पर। तो इस प्रकार से ये सदाबहार, क्योंकि यहाँ पर वर्षा की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। पश्चिमी घाट के पश्चिम क्षेत्र पर क्यों? क्योंकि दक्षिण पश्चिम मानसून को ये रोक देते हैं और वर्षा वहीं पर बहुत ज़्यादा हो जाती है। उत्तर पूर्वी पहाड़ियों पर बंगाल की खाड़ी समान प्रवृत्ति दिखाती है। अर्ध सदाबहारी की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा क्षेत्र होगा जहां पर डेढ़ सौ से 200 सेंटीमीटर की वर्षा की मात्रा आप देखेंगे। यह आपको दिखेगा पश्चिमी घाट के पूर्वी ढलानों पर, यह आपको और ऐसे जब आपको थोड़े से उत्तर क्षेत्र पर भी दिखेगा, मतलब कि मध्य वाले भाग में या फिर उत्तर भारत के दक्षिण वाले हिस्से पर। जब आप आर्द्र पर्णपाती पर चले जाएंगे तो ये ऐसा क्षेत्र जहां पर 100 से 150 सेंटीमीटर की वर्षा की मात्रा आपको वार्षिक तौर पर देखने को मिलेगी। और ये मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय भारत के पूर्वी क्षेत्र पर या फिर दक्षिण भारत के पूर्वी क्षेत्र पर आपको देखने को मिलेगा। वह क्षेत्र विशेष तौर पर जहां पर बंगाल की खाड़ी वाली शाखा प्रवेश करती है और समुद्र से दूरी कम होने के कारण अच्छी मात्रा होती है इसके पास, और, और समुद्र से दूरी यहाँ पर बहुत कम होती है और बहुत ही बड़ी मात्रा में वर्षा ये यहाँ पर करती है। जैसे ही हम पश्चिम की ओर जाएंगे समुद्र से दूरी बढ़ेगी तो आर्द्र भी कम हो जाएंगे पवनों के पास और वर्षा की मात्रा कम होते हुए दिखेगी। तो मुख्य रूप से आप इसे प्रायद्वीपीय भारत के पूर्वी क्षेत्र पर कह सकते हैं आर्द्र पर्णपाती का। और अगर आप विशेष तौर पर देखें तो प्रायद्वीपीय भारत का मध्य भाग, दक्षिण भारत का ऊपरी भाग या फिर उत्तरी भारत का दक्षिण भाग, इन सारे क्षेत्रों पर शुष्क पर्णपाती वृक्ष हमको देखने को मिलेंगे, जहां पर 70 से लेकर 100 सेंटीमीटर के आसपास की वर्षा होगी। और जहां पर 70 सेंटीमीटर से कम वर्षा होगी वहां पर कटीले वृक्ष देखने को मिलेंगे।
वर्षा की मात्रा और कम होगी तो आप मरुस्थलीय वनस्पति भी देखेंगे जहां पर 50 सेंटीमीटर के आसपास की वर्षा हो। तो ये एक प्राथमिक जानकारी है वनस्पति को लेकर। चलिए इसी प्राथमिक जानकारी के आधार पर हम यह प्रश्न देखते हैं। भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन सर्वाधिक वृहद क्षेत्र में पाया जाता है? देखिए, सबसे ज़्यादा अगर आप कोई वनस्पति भारत में देखें तो इस वर्षा वाले मात्रा पर आपको देखने को मिलेगा, अर्थात शुष्क पर्णपाती, ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट। बट नीचे दिए गए ऑप्शन पर ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पर नहीं है, ऐसा वन नहीं है, तो उससे कंपैरेटिवली यहाँ पर पूछा गया निम्नलिखित में से, तो निम्नलिखित में से सर्वाधिक फिर बन जाता है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। तो इस आधार पर हमारा सही ऑप्शन होता है ऑप्शन सी। चलिए अब हम आते हैं पश्चिमी हिमालय में उच्च पर्वतीय वनस्पति 3000 मीटर की ऊंचाई तक ही उपलब्ध होती है, जबकि पूर्वी हिमालय में वह 4000 मीटर की ऊंचाई तक उपलब्ध होती है एक ही पर्वत श्रृंखला पर। मतलब पश्चिम से पूर्व अगर देखें तो ये हिमालय ही तो है, एक ही पर्वत श्रृंखला में इस विविधता का कारण क्या है, इसके बारे में हमने हिमालय से संबंधित किसी प्रश्न में चर्चा किया था, एक बार और देख लेते हैं। यहाँ पर बात ये हो रही है कि जब आप हिमालय के विस्तार को देखें तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा, मतलब ऐसा विस्तार कि लगभग 2400 किलोमीटर तक फैला हुआ है और एक ये धनुष आकार पर आपको फैला हुआ दिखता है, जिसका उत्तल या कन्वेक्स जो है वो दक्षिण की ओर है। अब इस पश्चिमी भाग को अगर आप देखें और पूर्वी भाग को अगर आप देखें तो अक्षांशीय स्थिति पर यहाँ के लैटिट्यूडनल पोजीशन हमें ज़्यादा देखने को मिलता है comparatively to eastern side. Latitudinal position अगर ज़्यादा है तुलनात्मक रूप से, तो तुलनात्मक रूप से यहाँ पर तापमान की मात्रा भी कम होगी और यहाँ पर आपको रेनफॉल की मात्रा भी कम देखने को मिलेगी। और इन दोनों ही आधारों पर, इन दोनों ही कारणों से हमें यहाँ पर उतनी मजबूत वनस्पति नहीं दिखेगी जितनी हमें पूर्वी हिमालय पर मिलती है। तो अगर आप देखें कि पश्चिमी क्षेत्र पर अगर आप जाएं, नीचे से ऊपर की ओर जाएं तो वृक्ष रेखा बहुत समीप ही आपको मिल जाएगा, पहले मिल जाएगा पूर्वी हिमालय की तुलना पर। अब ये वृक्ष रेखा क्या होती है, तो वह रेखा जिसके ऊपर वृक्ष नहीं पनपते। तो पश्चिमी हिमालय पर वनस्पति के विकास थोड़ा कम हमको दिखता है, तो अगर आप हिमालय पर चढ़ें पश्चिमी क्षेत्र से तो वृक्ष रेखा जल्दी मिल जाएगी, अर्थात 3000 मीटर की ऊंचाई तक ही उपलब्ध रहेगी। लेकिन अगर आप पूर्वी हिमालय पर जाएं तो तुलनात्मक रूप से तापमान अधिक और वर्षा अधिक, और इन दोनों के आधार पर वनस्पति या वेजिटेशन का विकास ज़्यादा मजबूत दिखता है, और वह 3000 नहीं बल्कि 4000 मीटर तक भी आप जाएंगे तो आपको वो वहाँ पर वन या वनस्पति देखने को मिलेगा। तो यह जानकारी हमें कहाँ पर मिल रही है, तो यह जानकारी हमें ऑप्शन बी पर मिल रही है। पूर्वी हिमालय का भूमध्य रेखा और समुद्र तट से पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा अधिक निकट होना।
तो चलिए, ये आपने भूमध्य रेखा और समुद्र तट मतलब इसी लैटिट्यूडनल चीज़ को आपको यहाँ पर भूमध्य रेखा के आधार पर कह दिया गया है। और समुद्र तट से रेखा मतलब मॉइस्चर की जो पहुंच है, जो पवनों के द्वारा जो मॉइस्चर पहुंचेगा वो समुद्र तट की दूरी से निर्धारित होती है। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में वन प्रकार हैं और किन प्रदेशों पर इनका विस्तार देखने को मिलता है वह भी यहाँ पर दिया गया है। अब देखिए, राज्यों को याद करने से बेहतर है कि वनस्पतियों के लिए कौन सी परिस्थिति आवश्यक है उसकी जानकारी अगर आपके पास हो, अर्थात तापमान और वर्षा की जानकारी आपको हो कि भारत में कहाँ कहाँ पर होता है, तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि कौन से राज्य पर किस प्रकार की वनस्पति हमें मिल सकती है। जैसे कि यहाँ पर ए लिखा हुआ है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती, ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडस। तो आर्द्र पर्णपाती का हमने यहाँ पर देखा है 100 से 150 सेंटीमीटर वाले क्षेत्र पर। तो ये कहाँ पर होगी ऐसी वर्षा, मतलब अत्यधिक वर्षा भी नहीं हो रही है और बहुत कम वर्षा भी नहीं हो रही है, काफ़ी अच्छी मात्रा है। तो ऐसी वर्षा हमें, जैसा कि मैंने बताया कि हमारे प्रायद्वीपीय भारत के पूर्वी भाग पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि बंगाल की खाड़ी वाली शाखा मानसून की यहाँ पर अच्छी मात्रा में वर्षा कराती है। साथ ही आपको यह मिलेगा उत्तर पश्चिम क्षेत्र पर, जहाँ पर पश्चिमी विक्षोभ से भी वर्षा होती है। तो इस आधार पर आप अनुमान लगा सकते हैं कि यह मिलेगा आपको तराई क्षेत्र पर। साथ ही अगर आप बी पर जाएं, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती, तो इसके बारे में हमने क्या देखा कि प्रायद्वीपीय भारत का बीच का भाग, अर्थात जब बंगाल की खाड़ी की शाखा अंदर आती है तो अब उसके पास जब मॉइस्चर कम होने लगते हैं और जिस रीजन पर यह बारिश कराती है वह आपका प्रायद्वीपीय भारत का बीच वाला भाग होता है। या आप इसमें मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार तक को यहाँ पर संकलित कर सकते हैं, या फिर दक्षिणी उत्तर प्रदेश। तो इस आधार पर आप मध्य गंगा का मैदान चुनेंगे दिए गए ऑप्शन पर से, दिए गए प्रदेश वाले सूची से। उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती तो मध्य गंगा का मैदान। अल्पाइन, तो अल्पाइन ऐसे वृक्ष होते हैं जो पहाड़ी क्षेत्र पर पाए जाते हैं और दिए गए प्रदेशों के आधार पर हमें अरुणाचल प्रदेश और सह्याद्री ऐसे दो पहाड़ी क्षेत्र मिल रहे हैं। लेकिन सह्याद्री की ऊंचाई उतनी नहीं है, पहाड़ियों की ऊंचाई उतनी नहीं है जितनी अरुणाचल प्रदेश पर है। और अल्पाइन वृक्ष वनस्पति के लिए काफ़ी अच्छी ऊंचाई चाहिए, लगभग आपके साढ़े तीन, साढ़े तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई चाहिए और वह हमें मिलेगा अरुणाचल प्रदेश पर। उष्णकटिबंधीय सदाबहार हमें सदाबहार सह्याद्री पर या वेस्टर्न घाट या पश्चिमी घाट पर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर वर्षा की मात्रा ज़्यादा होती है, क्योंकि दक्षिण पश्चिम मानसून की अरब सागर की शाखा को यह सह्याद्री रोक देता है और वर्षा वहाँ पर हो जाती है। तो इस आधार से हमें कूट पर सही ऑप्शन मिलता है ऑप्शन ए, ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन और डी का टू।
तो इस प्रकार से इतने प्रश्नों से हम लगभग यह उम्मीद करते हैं कि जलवायु और वनस्पति को लेकर एक ऐसी प्राथमिक जानकारी आप तक पहुंच चुकी होगी जिसके आधार पर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न एग्जाम पर सॉल्व कर पाएंगे। आगे के टॉपिक पर क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो पर देखेंगे। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।